इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है, हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले, अगर आप इस वीडियो को देख कर किसी दवा का उपयोग करते है और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. साइलाकार B-stabulate High Blood Pressure, Hypertension के इलाज के लिए इस्तिमाल की जाने वाली दवा है. यह calcium channel blocker नामक दवाओं की श्रेनी से संबंधित है, जो blood pressure को कम करने में मदद करती है. यह दिल के दौरे और स्ट्रोक को रोकने में मदद करता है. एंजाइना हिरिदे संबंधित सीने में दर्द को रोकने के लिए इसे भी लेने की सलाह दी जाती है. साइलाकार B-stabulate को अकेले या अन्य दवाओं के साथ लेने की सलाह दी जा सकती है. डोज आपकी कंडीशन की गंभीरता पर निर्भर करती है. आप इसे दिन के किसी भी समय, भोजन के साथ या बिना खाय ले सकते हैं. लेकिन प्रती एक दिन इसे एक ही समय पर लेना सबसे अच्छा है. डॉक्टर इसे जब तक लेने की सलाह देते हैं. तब तक इसे लेते रहें. अपने आप इस दवा को लेना बंद न करें. चाहे आप बहतर महसूस कर रहे हों क्यूंकि हाई ब्लड प्रेश में अकसर कोई लक्षन नहीं होते हैं. इसके कारण अचानक होने वाली बडोतरी की पहचान करना मुश्किल हो जाता है. और अगर आप इसे लेना बंद कर देते हैं, तो आपकी स्थिती और भी खराब हो सकती है. नियमित व्यायाम के साथ सक्रिय रखना, अपना वजन घटाना और स्वस्थ डाइट खाना आपके ब्लड प्रेश को नियंतरत करने में भी मदद करेगा. इस दवा को लेने के दौरान अपने डॉक्टर की सलाह का पालन करें. सबसे सामान्य साइड इफेक्ट में धकान, एडिमा, पैरों में सूजन, नींदाना, चक्कराना, फ्लशिंग, हिर्दे की असामान्य धर्कन, दिल की धर्कन बढ़ जाना और सिर्दर्द शामिल हैं. अगर इन में से कोई भी आपको परिशान करता है या नहीं जाता है, तो अपने डॉक्टर से परामर्श करें. पैर या टिखनो में सूजन और दिल की धर्कन बढ़ जाना जैसे साइड इफेक्ट की गंभीरता अन्य समान वर्क की दवाओं की अपेक्षा कम होती है. स्टडी दिखाया है कि इसका किड्नी पर भी एक सुरक्षात मकसर होता है. इसे लेने से पहले, अगर आपको लिवर, किड्नी या हरदय की कोई समस्या है, तो डॉक्टर को बताएं. गर भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को यह दवा लेने से पहले डॉक्टर से भ काम कर रही है. आपको अपना ब्लड प्रेशन यमित रूप से चेक करना चाहिए. वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें. और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बे करें. धन्यवाद.